हाई वेल्कम डू मैं चनल इस वीडियो में सॉल्व करें कुश्चन नमर 13 राइट 5 नमबर्स विच यू कैनाट डिसाइड वेदर डे आर स्क्वेर्स तो हमें 5 ऐसे नमबर्स लिखना है जिसको आप किवल देख करके डिसाइड नहीं कर सकते कि वह स्क्वेर होंगे या नहीं तो इसका आंसर क्या होगा ध्यान दिजेगा हमें वह 5 नमर्स लुटना है क्या करना पड़ेगा हम यावली लेते हैं आंसर में कि required required 5 numbers are 5 numbers are तो हमारा पहला हो जाएगा देखिया कुछ भी लिखना स्टाइड करिए कुछ भी anywhere 10238 और last में ऐसा number लिखिए units place का digit 23789 मना कि इंड में से कोई भी नहीं होना चाहिए आप कोई भी इसके इंड में लिख सकते है मतलब कि यह मैंने लिखा और last में मैंने लिख दिया 4 तो यह number ऐसा है जिसको हम देख करके decide नहीं कर सकते कि यह preferred square होगा या नहीं होगा ठीक है तो this is the this is one number अब हम जिसे छोटा number लिख देख होगी 281 लिख देते हैं हम से और लिख साथ नहीं कर सकते हैं कि यह preferred square नहीं होगा या होगा नहीं कर सकते हैं थर्ड हम यह भी कर सकते हैं कि यदि हम किसी number के end में even number of zeros लगा देते हैं let us suppose हम लगा जाते हैं 91 के आगे यदि दो zero लगा दे तो हम यहाँ पर confirm नहीं है कि यह perfect square होगा या फिर नहीं होगा मतलब हम यह decide नहीं कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर दो zeros लग गए हैं ओके ठीक है पाचवा number लिख देता है जिरो लगा देजी यहाँ पर even number of zeros लगाएंगे तो यह बिल्कुल ही अभी पता नहीं है कि यह perfect square होगा या नहीं होगा लेकिन यदि आप odd number लगाते न odd number of zeros बिल्कुल confirm ली का सकते थे कि यह perfect square नहीं होगा लेकिन यहाँ पर आप अभी confirm नहीं है इसलिए हम बोला है कि write five numbers which you cannot decide whether they are squares तो हम यह decide नहीं कर सकते कि यह squares है या नहीं है ठीक है और पाचवा हम इन्हें में से लिख लेते हैं means हम ऐसा नमबर लिखते हैं जिसका लाश में 9 है मालीजे कि 99 999 यह भी ऐसा number है जिसके बारे में हम decide नहीं कर सकते कि यह perfect square होगा या नहीं होगा हमें मतलब कि इसको factorize करना पड़ेगा तब चेक करना पड़ेगा तब पता चलेगा ठीक है बात यह है कहने का मतलब कहने का मतलब कि इसको solve करने के लिए इस question को answer करने के लिए मैंने perfect square ठीक है लेकिन 2378 को छोड़ करके यदि कोई दूसरा digit होता है तो हम confirm नहीं होंगे कि वह perfect square है या नहीं है इसलिए हमने उस तरके से लिखा और question के मताबिक लिखा है क्योंकि question में वह पूछा भी है कि write five numbers which you cannot decide अब decide नहीं कर सकते हैं whether they are squares अब हमने एक और principle के यूज किया है कि तो पहला principle था दूसरा हमने यूज किया कि किसी भी number के end में यदि odd number of zeros जाते हैं odd number of zeros odd number of zeros zeros तो वो क्या होगा not a perfect square होगा इस case में भी लेकिन हमने यहां पर क्या किया even number of zeros का यूज किया इससे यह पता चलता है कि हम confirmly नहीं पता सकते कि यह नहीं है एक square मतलब यह है भी यह नहीं है हमें नहीं पता हमें decide करना पड़ेगा कैसे factorize करके decide करना पड़ेगा कि इसके number of factors जो है pair में आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं तो this is the whole concept for this question इदि आपको चलागा तो like करती जीगा तो share करिएगा and thank you so much for watching bye आपको चलागा तो